अब हम बात करते हैं, डाउट्स की बात कर लेते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूं आपसे। हाँ, तो पहला ये क्वेश्चन है कि क्या Collecting ducts इन्वॉल्व होंगी, है ना? Collecting ducts इन्वॉल्व नहीं होती, क्यों नहीं होती, क्या फिनोमिना है क्या? ध्यान से सुनना। Nephron is equal to glomerulus plus renal tubule, ठीक है। Nephron is equal to glomerulus plus renal tubule, okay. अब renal tubule is equal to what? Renal tubule में होगा PCT, इसमें होगा loop of Henle, descending ascending limb, और DCT, ये चीजें। Bowmans capsule सबसे पहले, Bowman capsule, PCT, loop of Henle, DCT, ये चार चीजें होंगी, ठीक है। Collecting duct का अगर हम डायग्राम देखें तो डायग्राम में आपको पता चलेगा कि मल्टीपल मल्टीपल जो डीसीटीज हैं उन डीसीटीज से ये ड्रेनेज लेता है। तो अगर मल्टीपल डीसीटीज से ये ड्रेनेज ले रहा है तो आप इसको किस पर्टिकुलर Nephron का या किस पर्टिकुलर रीनल ट्यूब्यूल का पार्ट कहेंगे? कहा ही नहीं जा सकता इसको, ठीक है ना। NCERT का ये जो डायग्राम है अगर हम देखें तो उसमें पता चल जाएगा कि मल्टीपल मल्टीपल जो डीसीटीज हैं वो इसमें आ रही हैं। ये रीजन है कि हम Collecting duct को किसी एक पर्टिकुलर उसका पार्ट नहीं बनाते। ये देखो, यहां से आ रहा है, यहां से आ रहा है, यहां से आ रहा है DCT, तो Collecting duct तो एक ही है, तो किसी एक Nephron का पार्ट नहीं है, ठीक है बेटा, है ना।
Yes sir.
एसोसिएटेड मैंने क्वेश्चन भी आपको बता दिया, nephron is equal to glomerulus plus renal tubule, renal tubule is equal to Bowman capsule plus PCT plus loop of Henle plus DCT, ठीक है। और Malphigian corpuscle क्या हो? अच्छा, Malphigian corpuscle पूछ रहा हूं मैं, Malphigian corpuscle इस इसमें क्या है, ये जो सामने डायग्राम है?
आ रही थी। Bowmans capsule.
नहीं, Malphigian corpuscle Bowman capsule थोड़ी होता है। एनीवन?
Sir, glomerulus plus Bowman's capsule.
हाँ, इसको हम बोलते हैं Malphigian corpuscle, है ना।